फर्रुखाबाद में महाभारत काल का चिंतामणि तालाब है। माना जाता है कि इस तालाब में डुबकी लगाने मात्र से शरीर से कुष्ठ रोगों से मुक्ति मिल जाती है। कहते हैं कि इस तालाब को महाभारत काल में बनवाया गया था। इस तालाब के बारे में इस तरह की कहानियां प्रचलित हैं। तालाब में डुबकी लगाने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। यहाँ श्रद्धा का सैलाब उमड़ता है। इस तालाब पर कार्तिक पूर्णिमा, माघी, दशहरा आदि पर्व पर मेला भी लगता है। आपको बता दें कि फर्रुखाबाद बस अड्डे से 15 किलोमीटर दूर इस तालाब तक पहुंचने के लिए फर्रुखाबाद बस स्टॉप पर उतरने के बाद शमशाबाद, फिर वहां से टांगे या फिर निजी वाहन से पहुंचा जा सकता है। इस तालाब में स्नान करने के लिए कई प्रदेशों से लोग अपनी बीमारी के इलाज के लिए आते हैं। बहुत से भक्त अपने परिवार का मुंडन संस्कार भी यहीं कराते हैं। इस तालाब की गहराई 30 फीट है। तालाब में बहुत से जलजीव हैं, जिसमें मछली बहुत अधिक हैं।
ये ताल है चिंतामणि ताल नगला नारायण। और यहाँ पे आने के लिए बेसिकली हम लोग जो फर्रुखाबाद से आएंगे तो फर्रुखाबाद रोशनाबाद रोड पड़ता है, ये हमारे गुड़गांव देवी मंदिर से। वहाँ से अगर अपना पर्सनल वाहन है तो आराम से सीधा रोड है, आ सकते हैं। और अगर बाय the way किसी वाहन से आ रहे हैं रोडवेज वगैरह से, तो यहाँ से हम लेते हैं, ये गांव पड़ता है उलियापुर, जो कि फर्रुखाबाद कायमगंज रोड पे है। तो उलियापुर से उतर के वहाँ पे कुछ वाहन मिल जाते हैं, जैसे ई रिक्शा है कुछ भी, और वॉकिंग डिस्टेंस है 5 से 10 मिनट की, पैदल भी आ सकते हैं वहाँ से उलियापुर से यहाँ तक।
तो यहाँ से कहाँ तक कहाँ कहाँ तक के लोग आ रहे हैं?
यहाँ तो मोस्टली काफ़ी स्टेट से आ रहे हैं, दिल्ली, हरियाणा, बॉम्बे। पहले तो काफ़ी आ रहा है, लेकिन जब कुछ से ये इसकी जो देख रेख में लोग सरकार ने काफ़ी लापरवाही, कुछ किया ही नहीं, मतलब टूटा पड़ा वो पूरा। और इसकी देख रेख हो जाए शायद कुछ और हो यहाँ पे।
ये महाभारत कालीन का बना हुआ है और यहाँ लोग आते हैं, प्रसाद चढ़ाते हैं, नहाते हैं, खाज खुजली और भयंकर रोग वो ठीक हो जाते हैं, काफ़ी फ़ायदा मिलती है।
कहाँ कहाँ से लोग यहाँ आते हैं?
बड़ी बड़ी दूर से आते हैं, दिल्ली से आते हैं, इधर हरियाणा से आते हैं और इधर
तो काफ़ी दूर से लोग आते हैं, मतलब इधर बहुत सारे स्टेट है।
काफ़ी दूर से आते हैं। मतलब
तो इस ताल का क्या नाम, किस नाम से प्रसिद्ध है ये?
चिंतामन ताल के नाम प्रसिद्ध है।
चिंतामणि।
वहीं लोगों ने बताया कि ऐसा माना जाता है कि पांडवों के अज्ञातवास के समय ये तालाब पानी पीने के लिए बनाया गया था। उस काल में इस क्षेत्र में जंगल हुआ करता था, उसी के बीच इसका निर्माण किया होगा। ऐसी किंवदंती है कि हरिद्वार के राजा चिंतामणि यहां से गुजर रहे थे तो उनका रथ इसी तालाब को देखकर रोका गया। राजा ने जैसे ही तालाब के पानी में हाथ डाला तो उनके शरीर पर सफेद दाग गायब हो गए। तभी से उन्होंने इस तालाब को चारों तरफ से पक्का बनवा दिया, जिसमें 4 द्वार भी बनाए गए, जो आज भी बने हुए हैं।
हमारे यहाँ रिश्तेदारी में आया हूँ रोशनाबाद पड़ोस गाँव में, तो पता चला कि यहाँ पांडवकालीन मंदिर बना हुआ है, तो मैं आ गया यहाँ पे देखने। मेरी पुरातत्व के बारे में काफ़ी रुचि रही है, तो मैंने भी देखा यहाँ, लेकिन यहाँ की हालत सही नहीं है इस समय। जो मैंने यहाँ पे देखा काफ़ी अच्छी पेंटिंग है यहाँ की, जो देखी है मैंने, जो गुंबद में बनी नक्काशी, और मेरी इच्छा है कि सरकार इस बारे में ज़रूर सोचे।
अच्छे से अच्छे इस चीज़ का रिव्यू ज़रूर करें।
बता दें कि इस तालाब की मान्यता कई प्रदेशों में है। कुष्ठ रोगी आज भी यहाँ स्नान करने आते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस तालाब में एक महीने स्नान करने से कुष्ठ रोग ठीक हो जाता है, लेकिन रोगी के अंदर सच्ची श्रद्धा होनी चाहिए। वहीं लोगों का यह भी कहना है कि जिला प्रशासन इसकी देखभाल नहीं करवा रहा है। प्रशासन की अनदेखी के चलते ये तालाब खंडहर में तब्दील होता जा रहा है। Punjab Kesari टीवी के लिए फर्रुखाबाद से दिलीप कटियार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।